So hello everyone, this is Roshan भैया। 2025 बोर्ड परीक्षा से रिलेटेड cbse की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। cbse ने एक एडवाइजरी सर्कुलर निकाला हुआ है। अब इस एडवाइजरी सर्कुलर को निकालने की क्या ज़रूरत थी, cbse ने सर ये क्यों निकाला हुआ है? क्योंकि बहुत सारे ऐसे फेक यूट्यूबर्स थे जो बच्चों को मिसलीड कर रहे थे। अब मिसलीड किस तरह से कर रहे थे, तो इसको लेके यहाँ पे क्या दिया गया है कि it has come to our notice that certain online portals and websites are circulating outdated links and unverified news. जो अनवेरीफाइड न्यूज़ थे, जिसका cbse से कोई लेना देना नहीं है, कोई वास्तविकता नहीं है, किससे रिलेटेड, तो सैम्पल क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड। भाई बहुत सारे ऐसे लोग हैं ना जो कि fake fake sample question paper CBSE का वो डाल रहे हैं और कह रहे हैं कि 2025 बोर्ड परीक्षा में इसी सैम्पल क्वेश्चन पेपर से आएगा, जबकि cbse ने अभी तक भाई 2025 बोर्ड परीक्षा के लिए सैम्पल क्वेश्चन पेपर ना दिया ही नहीं है। मैं आपको ये प्रूव करके भी दिखा रहा हूँ। पहले मैं cbse का जो ऑफिशियल वेबसाइट है मैं ना यहाँ पर आ रहा हूँ, देख लो ये cbse का ऑफिशियल वेबसाइट है। मैं यहाँ पे एकेडमिक वेबसाइट पे जा रहा हूँ। आपको सैम्पल क्वेश्चन पेपर कहाँ मिलेगा, देखो आपको सैम्पल क्वेश्चन पेपर यहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे लिखा हुआ है। अब यहाँ पे देख लो, यहाँ पे क्या 2025 24 25 दिया हुआ है, नहीं ये 2023 24 25 बोर्ड परीक्षा का सैंपल क्वेश्चन पेपर है। अभी तक भाई 2025 बोर्ड परीक्षा के लिए cbse ने सैंपल क्वेश्चन पेपर ही नहीं निकाला है। लेकिन बहुत सारे ऐसे फेक फेक यूट्यूबर्स हैं ना जो कि अपने चैनल पे ये दिखा रहे हैं कि ये cbse ने सैंपल क्वेश्चन पेपर 2025 बोर्ड परीक्षा के लिए दे दिया है। तो इसी के रिगार्डिंग देखो यहाँ पे cbse ने ये वाली जो सर्कुलर है वो दी है। तो पहला मैंने आपको यहाँ पे प्रूफ के तौर पे दिखाया कि सैंपल क्वेश्चन पेपर जो बहुत सारे ऐसे फेक यूट्यूबर्स थे जो कि वो डाल रहे हैं और कह रहे हैं कि ये cbse का सैंपल क्वेश्चन पेपर है, इसी के अनुसार 2025 बोर्ड परीक्षा में क्वेश्चन आएगा, जो कि वो पूरी तरह से फेक है। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ कि सैंपल क्वेश्चन पेपर cbse अपनी वेबसाइट में कब डालेगी। ये आप लोग का डाला जाएगा अगस्त के लास्ट वीक में या फिर सितंबर के पहले वीक में, मतलब कि अगस्त सितंबर के महीने में cbse अपने सैंपल क्वेश्चन पेपर को रिलीज कर देगी। ये हमारे पास ऑफिशियल अपडेट आई हुई है, इधर उधर नहीं जाने वाला है। ठीक है, एंड बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो फेक फेक क्यूरिकुलम यानी सिलेबस भी डाल रहे हैं, तो उससे भी रिलेटेड यहाँ पे है। अब भाई बच्चों को आप गलत सिलेबस दोगे, मिसलीड करोगे तो cbse इस तरह की ऑफिशियल सर्कुलर तो निकालेगी ना। तो बच्चों को सही इन्फॉर्मेशन देनी ज़रूरी है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना, क्योंकि इस चैनल पे आप लोग को जो भी न्यूज़ दिया जाएगा बिल्कुल 100% करेक्ट ऑफिशियल न्यूज़ दिया जाएगा, जो कि सच में cbse जो करती है। जैसे ये वाली सर्कुलर cbse का बिल्कुल ऑफिशियल सर्कुलर है, तो इस चैनल पे आपको ऑफिशियल सर्कुलर जो नोटिस होता है वो आपको बताई जाती है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रख लेना। एंड आगे फिर यहाँ पे क्या दिया है, cbse रिसोर्सेज। अब cbse रिसोर्सेज का मतलब क्या है, मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये मैं, मैं यहाँ पे आ रहा हूँ।
अब यहाँ पे आपको cbse रिसोर्सेज देखो कहीं ना कहीं जो है वो देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। मैं एक बार एक बार फिर से मैं बैक कर लेता हूँ। ये देखो यहाँ पे cbse रिसोर्सेज है, यहाँ पे cbse रिसोर्सेज है। अब इस पर हम जब जाते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत टाइप का ना स्टडी मटेरियल्स देखने को मिलेगा। देखो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं ना जो कि इन क्यूरिकुलम पे आके या फिर ये जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस पे आके ये बता रहे हैं कि जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस है वो यहीं से पूछा जाएगा, आपके बोर्ड परीक्षा में जो क्वेश्चंस आएगा वो वहीं से आएगा, जो कि ये हंड्रेड परसेंट गलत न्यूज़ है। cbse सिर्फ प्रैक्टिस करने के लिए केस बेस्ड क्वेश्चन देती है या कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन देती है। और एक जगह cbse ने कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन दी हुई है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। जिन बच्चों को पता नहीं होगा तो आप यहाँ से अपने कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस की तैयारी कर सकते हो। बोर्ड परीक्षा में क्वेश्चंस जो होगा वहाँ से नहीं आएगा, बट प्रैक्टिस करने के लिए कि सर मुझे कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस की तैयारी करनी है, कैसे करूँ, तो आप यहाँ से कर सकते हो। हैंड बुक्स में मैं एक बार चेक कर ले रहा हूँ क्या हैंड, हाँ हैंड बुक्स में, हैंड बुक्स में देखो आया हुआ है। देखो मैथमेटिक्स का grade ten competency focused practice question है ना, फिजिक्स का यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास का दिया हुआ है, सोशल साइंस का भाई देखो क्लास टेंथ का दिया हुआ है। तो मैथमेटिक्स और सोशल साइंस का दिया हुआ है। अब यहाँ पे मैं आपको ईयर भी दिखा दे रहा हूँ, सेशन 2024-25 सेशन, ठीक है। तो जो सेशन आपका सही है 2024-25 सेशन, उससे रिलेटेड यहाँ पे cbse ने कॉम्पिटेंसी प्रैक्टिस क्वेश्चन दिया हुआ है। अब ये बिल्कुल भी मत समझना कि cbse यहीं से क्वेश्चन देगी, ये सिर्फ प्रैक्टिस करने के लिए है, ठीक है। ध्यान रखना ये प्रैक्टिस करने के लिए है, ठीक है ना। तो ये प्रैक्टिस करने के लिए यहाँ साइंस का भी है, साइंस का भी आप देख सकते हो। तीन सब्जेक्ट का cbse ने कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन दिया हुआ है, साइंस, मैथमेटिक्स और सोशल साइंस का। तो आई होप कि आपको ये न्यूज़ जो है होगा आपको अभी तक अच्छे से समझ में आ गया होगा कि cbse ने ये सर्कुलर क्यों निकाली हुई है। अब cbse ने क्या कहा है, cbse ने ये भी कहा है कि भाई इस तरह के फेक न्यूज़ पे बिलीव मत करो। अगर आपको कहीं पर भी ऑफिशियल न्यूज़ देखना होगा तो हमारी वेबसाइट पे जाना, ये रहा cbse का ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ पे ये सब सारी वेबसाइट है, ये सब वेबसाइट cbse का है। इन सबसे जाके अपने आप जो भी cbse के सर्कुलर है, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन है, क्यूरिकुलम है, सैम्पल क्वेश्चन पेपर है, यहीं से जाके देखो। एंड अगर आपको यहाँ से ये सब लिंक से समझ में नहीं आता है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हमारे चैनल पे जो भी न्यूज़ आपको दिया जाएगा cbse का ऑफिशियल न्यूज़ दिया जाएगा। समझ में आ रहा है? चलिए आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आगे और भी cbse जो हमारे पास से रिलेटेड जो हमारे पास अपडेट आएंगे, आपके बोर्ड परीक्षा से रिलेटेड जो भी अपडेट आएंगे आपको हम लगातार देते रहेंगे। तब तक चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिए। Thank you, bye bye.